प्रकार से वर्तमान कांग्रेस पार्टी काम कर रही है, कांग्रेस पार्टी की सरकार काम कर रही है, मैं देख रहा हूँ कि इतनी तेज़ी से उनके कार्यशैली से लोगों का मन जो है वो नाराज़ और निराशा के इस दौर में से गुजर रहा है, जिसमें लोग महसूस कर रहे हैं कि कि आखिर होना क्या है। बहुत बड़ा एक अनिश्चितता का दौर पूरे प्रदेश के लोगों के सामने है और ख़ास तौर से बहुत सारी ऐसी बातें जो लोगों के गले नहीं उतर पा रही हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो संस्थान रद्द किए गए, जहां आठ आठ महीने से संस्थान चले हुए थे, पोस्टें भरी हुई थी, लोगों को वहां पर सुविधाएं दी जा रही थी, उसके बावजूद भी बंद कर दिए गए। उसका औचित्य क्या है बंद करने का, ये लोगों को आज तक समझ में नहीं आ रहा है। और दूसरी बात, जिस प्रकार से सरकार निर्णय ले रही है, और पहले तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो अपनी गारंटी की जिनका जिक्र उन्होंने किया है, उन गारंटी को पूरा करने की बातें वो कह रहे हैं। कैबिनेट की बैठक एक बार तय होती है, फिर उसके बाद अगली तारीख आ जाती है, कहा जाता है कि डेट चेंज कर दी गई। तीन तीन बार कैबिनेट की बैठकें जो है वो स्थगित हो रही है। अभी मुझे मालूम नहीं कि अभी कैबिनेट की बैठक की तारीख तय की है, लेकिन उस दिन कैबिनेट होगी कि नहीं होगी, लेकिन ये तीसरी कैबिनेट हो रही है, लगभग तीन महीने का कार्यकाल पूरा हो रहा है। और कैबिनेट की बैठक में जो जनरल डेवलपमेंट के जो इश्यूज होते हैं, जो एजेंडा आइटम्स आनी होती हैं, हमारे समय में कैबिनेट की बैठक में एवरेज 50 और 60 एजेंडा आइटम्स होती थी, 30 से तो ऊपर होती थी। यहाँ पर एक कैबिनेट के आइटम में एक एक एजेंडा या दो एजेंडा आते हैं, यानी कि पूरे कामकाज पूरे प्रदेश भर के स्थगित कर दिए गए। पीडब्ल्यूडी में जिन लोगों ने काम करके रखा हुआ है, टेंडर की प्रक्रिया के माध्यम से टेंडर ले करके उनने काम किया है, लेकिन पैसा बंद कर दिया, एलओसी बंद कर दी गई, पैसा देने से मना कर दिया है। यही स्थिति जल शक्ति विभाग की है। और ये सारे विभागों में जिस प्रकार से काम को रोकने के आदेश, नई सरकार आती वो उत्साह के साथ काम को तेजी से बढ़ाती है, और ये सरकार आई है सबको रोकने के आदेश कर दिए। और ऐसी परिस्थिति में पूरे हिमाचल प्रदेश में विकास जो है न्यूनतम स्तर पर चला गया है, सारे काम ठप पड़े हैं, बंद पड़े हैं। और कई बार तो हास्यास्पद परिस्थिति है, एक अधिकारी के ऑर्डर किए जाते हैं और दूसरे दिन उनके नोटिफिकेशन जो है उसको बिल्कुल और उसकी ट्रांसफ़र को रद्द करके जो है जो यथावत स्थिति, जो पूर्व की स्थिति है उसमें रख रख दिया जाता है।
एक घंटे पहले नोटिफिकेशन होती है कि हिमाचल प्रदेश में स्कूल में एनुअल फ़ंक्शन पर रोक लगा दी गई है, कोई एनुअल फ़ंक्शन नहीं होंगे। दूसरे घंटे नोटिफिकेशन आ जाती है कि यथावत होते रहेंगे जैसे पहले होते थे। तो तमाशा बन गया है, एक मज़ाक बन गया है पूरे हिमाचल प्रदेश में वर्तमान सरकार का काम करने का तरीका। मंडी में कहा गया कि शिवधाम, और मैं इस बात को लेकर के मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ कि हमारी देव संस्कृति है, देव संस्कृति के प्रति सम्मान का भाव हम उम्मीद करते हैं प्रदेश सरकार के मुखिया का रहना चाहिए। लेकिन मंडी के शिवरात्रि में हम आज से नहीं वर्षों से देख रहे हैं, कभी भी किसी भी मुख्यमंत्री ने राजनीतिक भाषण कभी नहीं दिया। मंडी की शिवरात्रि में कभी भी किसी पार्टी के झंडे नहीं लगे। शिवरात्रि में झंडे लगा करके एक कोने से दोनों दूसरे कोने तक तो कांग्रेस पार्टी के जो है उसको जैसा सभा है उनके उनका कार्यक्रम है, राजनीतिक कार्यक्रम, उस तरह से कार्यक्रम किया गया। और मंच पर से मुख्यमंत्री जिस तरह से भाषण दिए वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण। और मुख्यमंत्री जी मेहरबानी करके हमको समझाना बंद करें। अब मार्गदर्शन आपका बहुत हो गया कि बजट का प्रावधान नहीं किया गया था। शिवधाम का काम, शिवधाम का काम फ़र्स्ट फ़ेज़ का शुरू हुआ, पचास करोड़ रुपए का बजट प्रधान प्रावधान उसमें करके उसका टेंडर लगाया गया और वो फ़र्स्ट फ़ेज़ का काम पूरा होने की स्थिति के करीब पहुँचा, सरकार कांग्रेस की बनी तो उसको रोक दिया गया। और मैंने उनको कहा कि शिव के प्रति मंडी के लोगों की आस्था तो मेरी व्यक्तिगत आस्था तो है ही है, मंडी के लोगों के भी देवभूमि का, देवभूमि हिमाचल प्रदेश में मंडी को छोटी काशी कहा जाता है, लेकिन ऐसा काम मत करिए, मंदिर का काम हो रहा है तो उस काम को मत रोकिए। और उनको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि किसी भी प्रोजेक्ट, जो बड़ा प्रोजेक्ट होता है, उस बड़े प्रोजेक्ट में फेजेस में होता है वो। First phase, second phase, third phase Shivdham के हैं। फ़र्स्ट फ़ेज़ का बजट प्रावधान करने के बाद टेंडर हुआ, अब सेकंड फ़ेज़ की प्रक्रिया शुरू होनी थी तो उसको रोक दिया गया है। और ऐसे में मेहरबानी करके गलत मत बोलिए। कहा कि मंडी कॉलेज में बिल्डिंग यहाँ पर एक बन रही है, इसके लिए बजट का प्रावधान नहीं है। उनको मालूम होना चाहिए उस, उस बिल्डिंग में 28 करोड़ रुपए अभी तक हम बजट दे चुके हैं, लेकिन जो एडिशनलिटी उसमें देनी है वो वर्तमान सरकार की जिम्मेदारी है, उसके कारण रुका पड़ा काम। और मंडी एयरपोर्ट की अगर बात कह रहे हैं तो मंडी एयरपोर्ट के बारे में उनको कहना चाहिए, उनके ज्ञान में ये चीज़ रहनी चाहिए कहाँ क्या बात बोलनी है। वन थाउज़ेंड करोड़, एक हज़ार करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान उसमें किया हुआ है।
और मंडी की यूनिवर्सिटी के बारे में बात करते हैं। मंडी की यूनिवर्सिटी एक एक्ट के मुताबिक जो है हमने विधानसभा में बिल ला करके पारित की है और उसके बाद उनको ये जानकारी होनी चाहिए कि मंडी की यूनिवर्सिटी शिमला के बाद दूसरा बड़ा कैंपस अगर पूरे स्टेट में है तो वो मंडी का है, जहाँ पर सिक्स थाउजेंड से ज़्यादा, छः हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं। और ऐसे में वहाँ पर यूनिवर्सिटी अगर स्थापित की उस यूनिवर्सिटी को भी बंद करने की वो जो है वो मानसिकता उनके इससे काम करने के तरीके से झलक रही है, क्योंकि जो शिमला एचपी यूनिवर्सिटी से जो हमने स्टाफ वहाँ पर डिप्यूट किया था उसको फंक्शनल करने के लिए वो सारा स्टाफ वापस भेज दिया गया। इसलिए चीज़ें बर्दाश्त नहीं होंगी पूरे प्रदेश भर में। सब लोग अब सड़कों पर आ जाएंगे और मैं इस बात को दावे के साथ कह सकता हूँ कि जितनी तेज़ी से वर्तमान सरकार का दो महीने के कार्यकाल में गिराफ गिरा है लोकप्रियता का, इतना कभी भी हमने किसी सरकार का इतनी तेज़ी से जो है वो ग्राफ गिरता हुआ नहीं देखा है। और आने वाले समय में उन सारी चीज़ों को आज देखने को आने वाले समय में जो है जो दौर आएगा उनको उनका सामना करने के लिए तैयार है, तैयार रहे। और विधानसभा का सत्र आ रहा है, विधानसभा के सत्र में इन सारी बातों को लेकर के हम विपक्ष की ओर से उनके सामने पूछेंगे, जवाब देना होगा। आज हमारी सराज मंडल की बैठक थी और मंडल की बैठक में मैंने सभी कार्यकर्ताओं को धन्यवाद किया, सराज विधानसभा क्षेत्र के पार्टी के सब साथियों का, जिनने मेरी अनुपस्थिति में भी, मेरी गैर हाजिरी में भी यहाँ पर कैंपेन किया और रिकॉर्ड वोटों से जीत हासिल की है। आज तक के हिमाचल के इतिहास की सबसे बड़ी जीत हुई है और ये श्रेय सराज विधानसभा क्षेत्र के हमारे पार्टी के साथियों को भी जाता है और साथियों के साथ साथ सराज विधानसभा क्षेत्र की जनता को भी जाता है। उनका भी मैं सराज विधानसभा क्षेत्र की जनता का भी मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। बाकी हमने कहा कि जो संस्थान रद्द किए हैं, 45 इंस्टीट्यूशन सिर्फ सराज विधानसभा क्षेत्र के रद्द किए हैं। छोटे छोटे इंस्टीट्यूट खोले, कहाँ कहीं हेल्थ सब सेंटर वो बंद कर दिया गया, पीएससी वो बंद कर दी गई, पटवार सर्कल वो बंद कर दिए गए, एजुकेशन के वो अभी सूची आने को बाकी है अभी तक। और उसके बाद पुलिस के पुलिस की जो है यहाँ पर हमने पुलिस स्टेशन और चौकी जो खोली गई थी उनको रद्द कर दिया गया। ऐसे अनेकों संस्थान विकास के लिए आगे बढ़ना चाहिए होता है। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह से वर्तमान सरकार के मुखिया जो मुख्यमंत्री महोदय जी हैं, जो काम करके इस तरह का संदेश देने की कोशिश मैं हट करके करना चाहता हूँ, लोग इस सारी चीज़ को एक सीमा तक देखेंगे और बहुत ज़्यादा इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे।